उम सिरीगने सायन मदूस्तू एस्टू समादान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 17 सितंबर मंगलवार के रासी फल के बारे में कीह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाए भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मीन रासी वालों के लिए मंगरवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज अचानक धनलाब प्राप्ति के आपके लिए अनेको योग बन रहे हैं और आपकी परियसानियां दूर हो सकती हैं आप अपने करम पर भरोसा रखते हुए अपने कामकाज को बहतर दिशा देने का प्रियास करें जिससे समय के नुसार आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सके दोस्तो साति सात 39 से संबंदित किसी सुब समाचार की आज आपको प्राप्ति होगी आधियत्मे क छितर से जुड़े किसी अनुबवी व्यक्ति का सानिद्ध्य हैं आज आपको प्राप्त होगा विध्यारती अपने लक्ष के प्रती एकागर छित रहेंगे तथा उसका प् पूचित प्राप्त होगा दोस्तों साती सात जो काम पिछले कुछ समय से रुके हुए थे या अटके हुए थे उनके आज पूरे होने के योग बन रहे हैं आपकी योगता पर प्रतिबा खुलकर लोगों के सामने आईगी अपने प्रतिद्यूंदियों पर सफलता और आज आ आदतों का विशेश रुक से अवलेकन कर रहे हैं जिससे आपके व्यक्तित्व में आश्चार्य जनक निखार आएगा संतान किशिक्षा वे केरियर आदी से संबंदित भी कोई बड़ा निर्णे आज आप ले सकते हैं विद्यार्तियों की पढ़ाई वे केरियर संबंदित समस्याओं का समाधान होगा जिससे सभी लोग राहत महसूस करेंगे आप भी अपनी कोशल शमताओं का भरपूर इस्तमाल करें बड़े बुजरगों का आशिरवाद वेक्रिपा भी आज आपके ऊपर बनी रहेगी स्वास्त में भी सुधार आने से आप अपने अंदर एक नहीं उर्जा महसूस करेंगे और पूरे आत्म विश्वास के साथ अपने कालरे के प्रती ध्यान देना सुरू करेंगे किसी रिस्तेदार से संबंदित कोई सुब समचार मिलने से बन में प्रफुल लता रहेगी दोस्तों साथी साथ आप लोग वेहवार कुशल होते हैं आ दोस्तों आज सामाजिक मान सम्मान प्राप्त होने की संभावना कम हैं इसलिए किसी भी कारे को इस्तिरता और गंबिरता पूरवक करें जिससे आपको क्यामियाबी और सम्मान प्राप्त हो सके सगे संबंदियों से संबंद खराब होने की भी संभावना बन रही हैं धन करने का आज प्रियास विफल हो सकता है साफधान रहें साथिसाथ आर्थिक मामलों में वी साफधानी बरतने की आपको आवश्यक्ता है भाईयों से संपत्ती वे बटवारे संबंदित विवाद का हल किसी की मदद से हो जाएगा आप से संबंदों को ना बिगाड़ें युव जल्दवाजी वे अति उत्सा में बनाया गया खेल बिगड़ सकता है जिससे परिवारिक सुक्सांती भी प्रबाबित हो सकती हैं अपने लक्ष के प्रती पैनी नजर रखना आपके लिए अति आवश्यक है साथिसाथ अजनवी वे ऐ परिचित लोगों से वेवार वे लें जगती से दूर ही रहें बड़े बुजरगों के स्वास्त का भी आपको ध्यान रखने की आवश्यक्ता है साथिसाथ व्यर्थ के कारों में धन खर्च होने के भी योग प्रवल्लता से बने हुए हैं भूमी या वाहन को लेकर भी कोई बड़ा कर्ज आपको लेना पड़ सक सकता है इसलिए अपने आर्थिक इस्तिती को ध्यान में रख कर ही खरीदारी संबंदित योजनाई बनाएं तो आप के लिए बहतर रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली हैं दोस्तों दामपत्य जीवन को लेकर इस्तितियां काफी अच्छी रहने वाली हैं जीवन साती के साथ मधूर संबंद होने के साथ साथ आपको उनका शैयोग भी प्राप्त हो सकता है घर परिवार की शुक्ष विदा के प्रती आज आपकी प्रात्मिकता रहेगी पती पतनी के बीच संबंद मधूर रहेगे परंतु संतान का कोई जिद्दीपन या नकारात्मक रविया आपकी चिंताओं का कारण बन सकता है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवेसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो वैपार के विस्तार संबंधी नई संबहवना पर विचार होगा अपना पूरा जोस मार्केटिंग में तथा अपने प्रोडेक्स के प्रमोर्शन में लगाएं नोकरी में अधिकारी आपके काम से संतुष्ट रहेंगे और से कर्मियों का भी आज आपको पूरा सहयूग मिलेगा साती सात कार्य विस्तार की योजना भी कार्य रूप में प्रणित होगी परन्तु उस योजना पर पुन पूर्ण धंग से ढून लेंगे किसी बड़े अधिकारी या राजनितिक व्यक्ति के साथ आपकी मुलाकात से आपके काम बहुती आसानी से बन सकते हैं परन्तु के इमामलों में आपका स्वाब इमान आपकी उन्नती में बाधक बन सकता है इसलिए अपने वहवार को थोड लची रावना कर रखें यह ध्यान रखना आपके लिए अतियावशक है कि आपकी कोई महत्पपूर्ण व्यवसाइक गतिविदी आज लीक हो सकती है करमचारियों की गतिविदियों पर आज आप नजर रखें परन्तु जद ही इस्तितियां काबू में आ जाएंगी अत्यादिक मेहनत की वज़े से ठकान वे दर्द जैसी समस्यां उत्पन हो सकती है साथी साथ जादा गरिष्ट वे तला भुना भूजन खाने से भी आपको परेज करना होगा अन्यता पेट से समंदित समस्यां उत्पन हो सकती है इसलिए आप सुपाच्य भूजन करें और स से शुपए क्या है दोस्तों आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद भगवान बजरंग बली जी की प्रतिमय के सामने बैठ कर एक घी का दीपक जलाएं उसके बाद आप राम रक्षा श्रोत का पाट अवश्य करें जैंदोस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशाने चल रहे हैं समस्त परेशानियों का अंत्य करेंगे और आपके सभी काम भगवान बजरंग बली के आशिरवाद से बहुत यासनी से बनते चले जाएंग झाल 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 झाल